Hey guys, welcome back to my channel. तो आज मैं recipe वीडियो लेकर के आई हूँ आप सब लोगों के लिए। तो आज की जो recipe है वो दम आलू की recipe है। इसे मैं बिहारी स्टाइल में बनाने वाली हूँ। तो ये थोड़ा स्पाइसी मसालेदार होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दम आलू बनाने के लिए हमने यहाँ पे छोटे छोटे आलू को बॉईल करके और उसको छील के ले लिया है। अगर आपके पास छोटे आलू नहीं है तो आप बड़े आलू भी ले सकते हैं। उसको आप दो पार्ट में डिवाइड कर लें, मतलब काट लें अच्छे से। और उसके बाद हमने दो प्याज को इस तरह से स्लाइस में काट लिया है, दो टमाटर को भी इसे स्लाइस में काट लिया है और एक लहसुन को छील के लिया है। और यहाँ पे हमने सूखी चार लाल मिर्च ली है, यही लाल मिर्च हमें डालना है आ, क्योंकि ये बिहारी स्टाइल है तो थोड़ा स्पाइसी तो बनाना है तो इसलिए। और इसके बाद इसके ऊपर हम कोई भी लाल मिर्च पाउडर नहीं डालेंगे। अब हम लोग कढ़ाई में ऑयल डाल के उसको गरम कर लेंगे और उसके बाद जो हमारे आलू हैं उसको अच्छे से हम लोग इसमें फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई करना है हमें। देखिए हमारा जो आलू है वो अच्छे से फ्राई हो गया है, तो अब इसको हम लोग निकाल लेंगे प्लेट में। अब हम उसी तेल में थोड़ा सा जीरा डालेंगे और तेज़पत्ता डालेंगे। उसके बाद जो चार सूखी लाल मिर्च ली थी वो डालेंगे। उसके बाद जो हमने एक लहसुन छीला था वो डालेंगे। उसके बाद अब हम इसमें वो जो प्याज हम लोगों ने काटा था वो डाल के इसको थोड़ी देर फ्राई करेंगे। बाद हम लोग टमाटर डाल के थोड़ी देर और पकने देंगे इसको अच्छे से, मतलब सॉफ्ट हो जाए प्याज टमाटर जो है हमारा वो, वो। तो देखिए हमारा जो ये प्याज टमाटर का मिक्सचर है वो रेडी हो गया है। तो अब इसको हम लोग प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा कर लेंगे। उसके बाद इसे हमें पीसना है। अब जो मिक्सचर है वो ठंडा हो गया है, अब इसको हम लोग पीस लेंगे। तो देखिए कुछ इस तरह से हमने पीस लिया है इसको। अब हम कढ़ाई में ऑयल गरम करके उसमें थोड़ा सा जीरा, दो तीन तेज पत्ता, दो तीन सूखी लाल मिर्च डालेंगे और उसके बाद एक प्याज को बारीक काट के हम उसमें डालेंगे और प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। उसके बाद जो हमने मिक्सचर रेडी किया था प्याज टमाटर का वो इसमें डालेंगे।
यहीं पे हम लोग मसाला ऐड करेंगे, एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर ऐड करेंगे यहीं पे और इसको बार बार चलाते रहेंगे ताकि ये कढ़ाई में चिपके नहीं। और फिर हम यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसको चलाते हुए अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। अच्छे से जब तक साइड से तेल ना छूटे तब तक हम लोग को इसको फ्राई करना है। तो देखिए हमारा जो मसाला है वो अच्छे से फ्राई हो गया है तो अब इसमें हम लोग पानी ऐड करेंगे। अपने अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं, जितना भी आपको ग्रेवी का थिकनेस रखना है उसके अकॉर्डिंग आप पानी डालिए। अब इसको हम लोग पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे छोड़ देंगे उबलने के लिए। तब तक इधर हम लोग जो आलू है उसमें फोक की हेल्प से अच्छे से छेद कर लेंगे ताकि जो रस है हमारा वो अच्छे से इसके अंदर जा सके। देखिए हमारा जो ग्रेवी है वो अच्छे से उबलने लगा है तो अब इसमें हम लोग आलू डालेंगे। अब पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे इसको ऐसे ही पकने देना है। हमारा जो दम आलू है वो पूरी तरह से रेडी है तो अब इसी टाइम पे हम लोग इसमें गरम मसाला ऐड करके दो मिनट चला के फिर इसको बंद कर दें। अब इसे हम सर्विंग बोल में निकाल लेंगे। तो देखा आपने कि जो दम आलू की recipe है, मैंने कितने इजी तरीके से आप लोगों को बताई है। तो आप लोग भी अपने घर पे ज़रूर इसे ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएँ कि आपको कैसी लगी ये recipe. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरे और भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए।